Hello student, welcome to our YouTube channel. तो हमने प्राणी प्राणी जगत का वर्गीकरण स्टार्ट किया है, उसमें हमने कवर किया है पोरीफेरा और प्रोटोजोआ। प्रोटोजोआ और पोरीफेरा को कवर कर लिया है। यदि आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो आप जाके हमारे प्लेलिस्ट में देख सकते हैं और भी अच्छे से समझ में आएगा, क्योंकि जिस तरह से पौधों का शुरू से मीन्स उन, उनका किस तरह से एवोल्यूशन हुआ, उसी तरह से हम हमारा यानी कि प्राणियों का किस तरह से एवोल्यूशन हुआ, किस तरह से वो जगत में आए और पहले जो नहीं दिखाई देने वाले थे फिर बाद में दिखाई देने वाले आए, तो वहाँ से हम लोगों को इस वीडियो के ज़रिए आपको बहुत कुछ जानकारी मिलेगी और आपके बुक से ही है। आ, तो मैं इसको हिंदी में भी समझाते जाऊंगी और इंग्लिश में लिखा हुआ है तो घबराने की बात नहीं है, हिंदी में पूरी तरह से मिलेगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फाइलम सिलेंट्रेटा या फिर Cnidaria, जिसको Cnidaria भी कहा जाता है, आपके बुक में सिर्फ Cnidaria नाम दिया है, इसको सिलेंट्रेटा भी कहा जाता है, जिसका अर्थ होता है हॉलोस और इंटर्न का मतलब होता है इंटेस्टाइन, मीन्स इनका जो स्ट्रक्चर होता है कुछ इंटेस्टाइन की तरह स्ट्रक्चर होता है, इसलिए इनको सिलेंट्रेटा नाम दिया गया है। इनका शरीर त्रिज्यीय सममित यानी कि रेडियल रेडियली सिमेट्रिकल होता है, जो आपके बुक में दिया गया है, और डिप्लोब्लास्टिक होते हैं। और जो यहाँ पर पहले पोरीफेरा और प्रोटोजोआ था वो सेल लेवल का ऑर्गेनाइजेशन होता था, यानी सेल सेल बने हुए थे पर वो टिश्यूज़ में कन्वर्ट नहीं हुए थे। आपने जान आप जानते हैं कि हाँ, सेल से ही टिश्यूज़ बनता है, फिर टिश्यूज से ऑर्गन बनते हैं, तो उस तरह से यहाँ पर सेल लेवल का ऑर्गेनाइजेशन पोरीफेरा में हुआ था और अभी टिश्यूज लेवल का ऑर्गेनाइजेशन आपको यहाँ देखने को मिलेगा। तो फाइलम सिलेंट्रेटा, जिसका अर्थ होता है hollow, intern means intestine. Coelenterata या फिर Cnidaria is a phylum of diploblastic. Diploblastic होते हैं मीन्स क्या कि तो इनका जो ये डिप्लोब्लास्टिक होते हैं Coelenterata, diploblastic animals having tissue level of organisation होता है और जिसमें गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी पाई जाती है। गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी क्या होता है कि जब इनके स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग आप देखेंगे तो वहीं पर इनका खाना का पाचन तंत्र होता है। जिस तरह से हमारा पाचन तंत्र होता है उसी तरह से एक कैविटी के रूप में इनका पाचन तंत्र होता है। ये ऑल आर इक्वेटिक होते हैं, ये इक्वेटिक पानी में रहने वाले होते हैं और मोस्टली मैरीन होते हैं, except few like hydra. Hydra को छोड़कर बाकी सब उसमें हाइड्रा में भी कुछ होते हैं जो मैरीन हाइड्रा को छोड़कर जो कि फ्रेश वाटर में, which are found in a fresh water, ये फ्रेश वाटर में पाया जाता है, मरीन वाटर में नहीं पाया जाता है। तो they have tissue level organisation, इनका टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन हो, हो इसमें हुआ है, क्योंकि जो हमने पोरीफेरा पढ़ा था उसमें सिर्फ सेल ही बने थे पर टिश्यूज़ नहीं बने थे, और यहाँ पर हमें टिश्यूज़ देखने को मिलेंगे। और डिप्लोब्लास्टिक का मतलब क्या होता है कि जो इनका जो जर्म लेयर है यानी बाह्य चर्म एक्टोडर्म और भीतरी चर्म यानी इंडोडर्म, दो तरह के जर्म पाए जाते हैं, ठीक है। और इन दोनों के बीच में अकोशिकीय जेली होती है जिसको मेजोंग्लिया भी कहा जाता है, ठीक है। और इनका कैरेक्टरिस्टिक बताया जा रहा है आपको कि they have a tissue level of organization और Cnidaria possess all the four basic types of tissues जिसमें इनमें पाया जाता है, जो कि four type of basic tissues जैसे कि होता है हायर जो एनिमल्स में होते हैं, जैसे एपिथेलिया होता है, मस्कुलर टिश्यूज होते हैं, कनेक्टिव टिश्यूज होते हैं और नर्वस टिश्यूज होते हैं। तो इनमें फोर टाइप ऑफ टिश्यूज पाए जाते हैं जो हायर एनिमल्स में भी पाए जाते हैं। Cnidaria रेडियली सिमेट्रिकल होते हैं, ठीक है, क्योंकि रेडियली सिमेट्रिकल मीन्स होता है क्या कि जब इनके बॉडी को आप किसी भी प्लेन से काटेंगे ना तो टू इक्वल हाफ में इनका बॉडी कट जाएगा, ठीक है, तो इसलिए इनको रेडियली सिमेट्रिकल कहा गया है। They have only one opening in the body which is used both for feeding and the elimination of food particles और वेस्ट मटेरियल्स। इनका सिर्फ एक ही ओपनिंग होता है uh, जिसमें ये क्या करते हैं कि वहीं से ये लोग खाना भी खाते हैं और अपने वेस्ट मटेरियल को या फिर फूड मटेरियल को बाहर भी निकालते हैं। They are diploblastic having two having two germ layers, हम सभी जानते हैं। Cnidarians are unique is in having slender figure finger like projection, जिसको टेंटिकल्स भी कहा जाता है। जैसे आपके बुक में देखने को मिलेगा आपको, मैं अभी दिखाऊंगी, जिसमें आपको समझ में आएगा कि इनमें टेंटिकल्स भी पाए जाते हैं और ये टेंटिकल्स उनको मोशन करने में सहायता करते हैं। बाकी बहुत सारे ऐसे होते हैं जो मोशन नहीं करते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे होते हैं जो मोशन करने में सहायता करते हैं और इनके जरिए ये सेंस ऑर्गन का भी काम करता है। It is both intercellular और इंट्रासेलुलर डाइजेशन भी होता है इनमें। Many forms possess a hard exo exoskeleton भी पाया जाता है। एक्सोस्केलेटन का मतलब क्या होता है, इनकी बॉडी जो होती है वो काफ़ी सॉफ्ट होती है, लेकिन जब वो मैरीन वाटर में पाए जाते हैं तो बहुत तरह के जो सॉल्ट होते हैं इनके ऊपर एक लेयर बनते जाता है और जो बाहर जो स्थित बाहर जो जो स्किन होता है वो उसी स्किन से लग जाते हैं और एक एक्सोस्केलेटन का निर्माण करते हैं, जो कि इनका बाह बाहरी की तरफ ये बनते हैं, इसीलिए ये एक्सोस्केलेटन कहा जाता है। जैसे कि कोरल्स, कोरल्स का ऊपरी वाला हिस्सा बहुत ज़्यादा हार्ड होता है। कोरल्स ही जो कॉलोनी में रहते हैं, corals form, corals are colonial forms, मतलब मीन्स एक कोरल एक जगह नहीं मिलेगा आपको, बहुत सारे कॉलर कोरल्स मिलेंगे, यानी कि कॉलोनी में मिलेंगे ये लोग, ठीक है। और रिप्र और रेस्पिरेशन कैसे होता है, तो इनका रेस्पिरेशन होता है इनके बॉडी के सरफेस के जरिए होता है। Respiration takes place through general body surface. और इनमें दोनों तरह के ये रिप्रोडक्शन होते हैं, सेक्सुअल भी होता है और सेक्सुअली भी होता है। एग्जाम्पल्स में क्या-क्या हो सकते हैं, कोरल्स हो सकते हैं, हाइड्रा हो सकते हैं, सी एनामोन भी हो सकते हैं और बहुत सारे ऐसे एनिमल्स भी होते हैं, ठीक है।
तो हम लोग इसको हिंदी में भी समझ लेते हैं कि cnideria जिसकी मुख्य विशेषताएं होती है कि इनका शरीर त्रिज समिति का होता है, सम सममित का होता है, यानी कि रेडियली सिमेट्रिकल होता है। रेडियली सिमेट्रिकल का मतलब होता है जि, जिनको आप टू टू इक्वल हाफ्स में आ, किसी भी प्लेन से डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। और जो देह भित्ति होती है दो स्तर वाला होता है, यानी कि डिप्लोब्लास्टिक होता है, बाह्य परत यानी कि एक्टोडर्म और भीतरी परत एंडोडर्म कहलाता है। और दोनों के बीच में एक एक जेली पाई जाती है, जेली के समान एक रचना होती है जिसको मेजोग्लिया कहा जाता है। इसके शरीर एवं मुंह के चारों ओर टेंटिकल्स पाए जाते हैं जो विशेष प्रकार की कोशिकाओं से, जिसको निडोब्लास्ट भी कहा जाता है, बनी होती है, ठीक है। निडोब्लास्ट पाई जाती है या फिर जिसमें नेमिटोसिस्ट पाया जाता है। नेमिटोसिस्ट क्या करता है कि भोजन को पकड़ पकड़ कर उनको अचेत कर देता है। अचेत करने के बाद इस भोजन को ये लोग खा लेते हैं। और टेंटिकल्स का और काम क्या हो सकता है कि इसको आत्मरक्षा में भी सहायता करता है, ठीक है। एग्जाम्पल्स में आप ले सकते हैं हाइड्रा ले सकते हैं और ऑरेलिया प्रजाति भी ले सकते हैं, ठीक है। I hope so को आप लोग को अच्छे से समझ में आए cnideria. उसके बाद हम लोग देखते हैं आपके बुक में एग्जाम्पल्स में दिया हुआ है cnideria का बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, आप वो भी देख सकते हैं। उसके बाद हम लोग आते हैं ctenophora. तो उसके बाद हम लोग का है ctenophora. ctenophora की मुख्य विशेषताएं क्या हो सकती हैं, यहाँ मैं पहले हिंदी में समझा दे रही हूँ, फिर इंग्लिश में बताती हूँ आप लोग को। इनका जो शरीर होता है वो सीलिया युक्त होता है, यानी कि सील सीलिया युक्त होने के कारण इनकी जो इनमें आठ कॉम प्लेट पाई जाती है, यानी कंघी के समान इनकी रचनाएं होती है, कंघी की प्लेट की तरह इनकी रचनाएं होती हैं। इनके स्पर्शक यानी टेंटिकल्स में एक विशेष प्रकार की चिपचिपी कोशिकाएं होती है जिसको लैसो कोशिकाएं कहा जाता है या फिर कैलोब्लास्ट भी कहा जाता है। ये कोशिकाएं क्या काम करती है, भोजन पकड़ने का काम करती हैं। इनका शरीर भी होता है वो भी यहाँ पर आपके बुक में ट्रिप्लोब्लास्टिक दिया गया है, ठीक है, लेकिन मैंने बहुत जगह बुक में देखा तो डिप्लोब्लास्टिक दिया गया। डिप्लो बहुत सारे बुक में डिप्लोब्लास्टिक लिखा गया है, ठीक है। यहाँ पर आपके बुक में ट्रिप्लोब्लास्टिक लिखा गया है, लेकिन राइट आंसर राइट होगा डिप्लोब्लास्टिक ही, ठीक है। और ये बाह्य चर्म और अंतः चर्म के बीच में एक मेसेनकाइमा होता है जिसमें पेशु पेशी तंतु पाए जाते हैं। ये भी एक टिश्यू लेवल का ऑर्गेनाइजेशन होता है, ठीक है। इनकी जो देह गुहा जो होती है, देह गुहा मीन्स जहाँ जहाँ ये रहते हैं वो सेलेंट्रॉन या फिर गैस्ट्रोवैस्कुलर गुहा ये भी कहा जाता है, ठीक है। इनमें एग्जाम्पल हो सकते हैं बेरोई हो सकते हैं या फिर हर्मीफोरा प्लूमोसा भी कहा जाता है, ठीक है। इनका एग्जाम्पल है, ठीक है। तो ctenophora को हम लोग ऐसे समझते हैं कि ctenophora जो ctenophora का अर्थ होता है कॉम बियरिंग, यानी कि कंघी की समान जो इसकी रचनाएं होती है। They are commonly known as a comb jellies, comb jellies भी कहा जाता है या फिर सी वॉलनट्स भी कहा जाता है। इनका जो सीलिया जो होता है, इनमें सीलिया पाया जाता है जो कि लोकोमोशन यानी कि मूवमेंट करने में बहुत यूज़ किया जाता है, ठीक है। दे आर रेडियली सिमेट्रिकल, ये भी रेडियली सिमेट्रिकल होते हैं, मीन्स कि इनको भी हम इक्वल किसी भी प्लेन से इक्वली डिवाइड कर सकते हैं। They are free living marine organism.
ये भी ये फ्री लिविंग मैरीन यानी कि समुद्र में रहने वाले मैरीन ऑर्गेनिजम्स होते हैं और ये भी टिश्यू लेवल का भी इनका भी ऑर्गेनाइजेशन है। They are diploblastic होते हैं, आपके बुक में ट्रिप्लोब्लास्टिक लिखा गया है। पोजेज टू एम्ब्रॉयिक लेयर जो कि जर्म लेयर दो ठो पाया जाता है, इक्टोडर्म और इंडोडर्म। और mesoglea is a present between ectoderm और इंडोडर्म के बीच में एक मेसोजिला नाम का एक आ, पाया जाता है जो कि मेसोजिला जो कि जेली के समान रचनाएँ होती हैं। और सिलिएटेड कॉम प्लेट और लोकोमोटरी ऑर्गन्स, ये जो सिलिएटेड कॉम्ब होता है ये एक प्लेट के समान रचनाएँ होती हैं, कंघी की प्लेट होती है ना उसी तरह से, जो कि लोकोमोटरी ऑर्गन यानी कि मूवमेंट करने में उस अंग का काम करता है। They possess eight rows of comb plates, ये आठ रोज पाए जाते हैं इनके शरीर में जो कॉम प्लेट्स का काम करते हैं, कॉम प्लेट की तरह इनकी रचनाएँ होती हैं, यानी कंघी की प्लेट की तरह रचनाएँ होती हैं। Most ctenophora have colloblast to capture prey. Colloblast इस तरह की आपको बताया ना अभी हमने Cnidaria में पढ़ा कि कोलाब्लास्ट क्या होता है, उसमें जो नेमेटोसिस्ट होता है वो क्या करता है, अपने शिकार को पकड़ने काम करता है। और कोलाब्लास्ट में एक कॉन्सिस्ट ऑफ कोलाइसिट्स जो कि एक प्रकार का कॉइल्ड स्पायरल फिलामेंट्स होता है। और कोलाब्लास्ट में एक बहुत ज़्यादा चिपचिपा एक ऐसा पदार्थ होता है जो कि शिकार के पास जो जिसको ये भोजन करना चाहते हैं उसके पास जाके ये चिपका चिपक जाता है और उसके बाद ये भोजन को ग्रहण करते हैं। इनमें सेंसरी ऑर्गन भी पाया जाता है, सेंसरी सेल, सॉरी ऑर्गन नहीं, cell are present in the outer epidermis, ऊपरी जो चर्म है उसमें सेंसरी सेल भी पाए जाते हैं। और दे इनमें एक म्यूकस, ये म्यूकस एक सिक्रेट्स करते हैं जो कि प्रोटेक्शन के लिए यूज़ किया जाता है। इनका जो डाइजेशन होता है वो एक्स्ट्रा सेलुलर भी हो सकता है और इंट्रा सेलुलर भी हो सकता है। They do not possess brain और नर्वस सिस्टम, इनमें ब्रेन और नर्वस सिस्टम नहीं पाया जाता है। और टीनोफोरस रिप्रोड्यूस सेक्सुअली, ये अपना रिप्रोडक्शन सेक्सुअली करते हैं। मोस्ट स्पेसीज जो बहुत सारी जो इसकी स्पेसीज होती हैं वो पावर ऑफ, इनमें भी power of regeneration of damage tissues के कारण बहुत सारे स्पेसीज में डैमेज टिश्यू का रिजनरेशन भी होता है। दे शो बायोल्यूमिनेंस, ये एक प्रकार का बायोल्यूमिनेंस का भी काम करते हैं। बायोल्यूमिनेंस का मतलब होता है कि उनके शरीर में कुछ एक प्रकार का जो ये लोग इमिट करते हैं लाइट को, जिसके कारण ये दिखाई देते हैं, ठीक है। तो इस तरह से हमारा एवोल्यूशन हो रहा है, मीन्स कि पहले प्रोटोजोआ, उसके बाद पोरीफेरस आए, उसके बाद Cnidaria और ctenophora. तो ctenophora और Cnidaria एक ही प्रकार में आते हैं क्योंकि टिश्यू लेवल का ऑर्गेनाइजेशन हो रहा है अभी तक। उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे जो प्लेटी हेल प्लेटी हेलमिन्थिस और उसके बाद के जो टॉपिक है उसको कवर करेंगे। तो मैं इस तरह से आप लोगों को सोचती हूँ कि थोड़ा थोड़ा करके समझाने से अच्छे समझ में आए। यदि आप लोगों को कुछ प्रॉब्लम होता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ओके, सो हमारे इस चैनल को देखते रहिए। Thank you, bye bye.